जय हिंद, मैं हूं Swapnil Tiwari, SAKAR ACADEMY में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आने वाले समय में CGPSC प्रीलिम्स के साथ-साथ व्यापम के द्वारा बहुत सी भर्ती परीक्षाएं आयोजित होने वाली है, जैसे कि आपका संपरीक्षक भर्ती परीक्षा, वन विकास निगम के लिए भर्ती परीक्षा, FOOD INSPECTOR भर्ती परीक्षा, पटवारी भर्ती परीक्षा, संयुक्त भर्ती परीक्षा और भी अन्य भर्ती परीक्षाएं व्यापम के द्वारा ली जाने वाली है। और जब भी किसी आयोग के द्वारा या मंडल के द्वारा लगातार भर्ती परीक्षाएं आयोजित की जाती है तो प्रश्नों के पैटर्न रिपीट होते हैं, ठीक। और जैसा कि हम सभी अभी तक समझ चुके हैं कि व्यापम के द्वारा ली जाने वाली परीक्षाओं में सबसे महत्वपूर्ण होता है हमारा नॉन जीएस पोर्शन और उसमें भी गणित और reasoning. तो मैं आपके लिए गणित और reasoning की एक विशेष वीडियो की श्रृंखला लेके आ रहा हूं, जिसमें व्यापम के द्वारा पुराने परीक्षाओं के सारे प्रश्नों के हल मैं आपको बताऊंगा। मैं उन प्रश्नों के हल भी आपको बताऊंगा जो दो सेकंड में सॉल्व किए जा सकते हैं, ओरली सॉल्व किए जा सकते हैं या ऑप्शन काट के आसानी से सॉल्व किए जा सकते हैं। मैं उन प्रश्नों के भी आपको हल बताऊंगा जो लेंदी होंगे, लंबे होंगे, जो लंबे तरीके से बनाना हमारी मजबूरी होगी। तो हम दोनों में फ़र्क भी समझेंगे, अंतर भी समझेंगे और मेरा पूरा प्रयास यही रहेगा कि ये वीडियो की जो सीरीज़ है ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल सिद्ध हो। इसके साथ मैं आपको यह भी बताना चाहूँगा कि यह जो वीडियो की सीरीज़ है इसमें तो हम किसी परीक्षा में आए हुए प्रश्न यानी किसी एक फिक्स पैटर्न के प्रश्न को ही बनाना सीखेंगे, लेकिन आप गणित और reasoning की संपूर्ण तैयारी करना चाहते हैं, ज़ीरो से लेके एडवांस मैथ्स तक की आप यदि कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं तो मेरे द्वारा ऑनलाइन कोर्स डिज़ाइन किया गया है जिसमें मैंने ही पूरा गणित और reasoning विषय को पढ़ाया है। आप उस ऑनलाइन कोर्स को SAKAR ACADEMY के एंड्रॉयड एप्लीकेशन के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको लगभग गणित और reasoning के 150 से अधिक विडियो लेक्चर्स उपलब्ध होंगे, जिसे देखने का कोई लिमिटेशन नहीं है। छः महीने की इसकी वैलिडिटी के साथ आप विडियो लेक्चर्स को कभी भी किसी भी समय कितने भी बार देख सकते हैं। गणित है, reasoning है, डाउट आना स्वाभाविक है। डाउट आने पर लाइव डाउट सेशन का आयोजन किया जाता है, जिस लाइव क्लास में आपके द्वारा पूछे गए डाउट प्रश्न को आपको समझाया जाएगा। इसके साथ ही टॉपिक वाइज ऑनलाइन टेस्ट भी इसमें संलग्न है, ताकि आप अपनी गणित की तैयारी का, reasoning की तैयारी का परीक्षण भी कर सके। और इस पूरे कोर्स की फीस रहेगी मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपये। आप SAKAR ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में CGPSC प्रीलिम्स का भी पूरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, व्यापम का भी पूरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं और SUB INSPECTOR के लिए भी कंप्लीट कोर्स ऑनलाइन माध्यम में उपलब्ध है।
साथ ही यदि आप इस चैनल में नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और प्रीवियस क्वेश्चंस के अच्छे हल को जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। संपरीक्षक भर्ती परीक्षा 2018, चलिए शुरू करते हैं। संपरीक्षक भर्ती परीक्षा में 100 क्वेश्चन हिंदी के आते हैं, नो डाउट हिंदी का वेटेज ज़्यादा है। 50 क्वेश्चन गणित और reasoning के आते हैं और 50 क्वेश्चन जीएस के आते हैं। 50 क्वेश्चन गणित और reasoning में 30 प्रश्न जो है वो reasoning के हैं, इसीलिए हम संपरीक्षक भर्ती परीक्षा की शुरुआत कर रहे हैं reasoning से। 20 प्रश्न मैथ्स है और आप यकीन कीजिए कि यह reasoning और मैथ्स अच्छे खासे लेवल के हैं। मैथ्स के प्रश्न तो सात सात आठ आठ लाइन के प्रश्न हैं, आने वाले वीडियो सीरीज़ में हम उसे देखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। reasoning के प्रश्न जिस क्रम में मेरे पास उपलब्ध है मैं आपके लिए प्रारंभ करता हूँ। बहुत ही आसान प्रश्न है, जैसे कि क्लासिफिकेशन, चूज ऑड वन, दिए गए ऑप्शन में से विषम को पहचानें। इस प्रकार के दो तीन प्रश्न थे। पहला प्रश्न मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ, निम्नलिखित में से विषम को पहचानिए। ऑप्शन ए लाल, ऑप्शन बी पीला, ऑप्शन सी नीला, ऑप्शन डी हरा। चार ऑप्शन है। अब आयोग के द्वारा, ये व्यापम के द्वारा सॉरी, इस प्रश्न को डिलीट किया गया, ठीक है, जैसा डेटा मेरे पास उपलब्ध है। हालांकि इसका आंसर हो सकता है, देखिए जो स्क्रीन होता है कोई भी, उसका बेसिक कलर होता है आपका आरजीबी, रेड ग्रीन ब्लू। तो यहाँ आपका पहला ऑप्शन रेड ए लाल है, आपका चौथा ऑप्शन ग्रीन डी हरा है, और आपका तीसरा ऑप्शन सी नीला ब्लू, आरजीबी मिल गया। बचा आपका पीला ऑप्शन नंबर बी, ये सही आंसर होगा। ये अलग है भाई, ये बेसिक कलर से अलग है। तो ये एक तर्क है जिसके अकॉर्डिंग ये आंसर सही है। अब पता नहीं किस कारण से इसे डिलीट किया गया, तो अपने को सोचना नहीं है ज़्यादा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से विषम को पहचानिए। पहला ऑप्शन बाल गंगाधर तिलक, दूसरा ऑप्शन है आपका विपिन चंद्रपाल, तीसरा ऑप्शन है लाला लाजपत राय और चौथा ऑप्शन है गोपाल कृष्ण गोखले। तो भैया व्यापम की तैयारी के दौरान हम थोड़ा सा हिस्ट्री भी पढ़ते हैं, जहाँ जिक्र होता है आधुनिक इतिहास में लाल बाल और पाल का। तो ये लाल बाल पाल कौन है? यही लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और विपिन चंद्र पाल। तो ये तीन एक ग्रुप में आ गए। तो विषम कौन हुआ? Gopal Krishna Gokhale, option number D is your answer. ठीक, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से विषम को पहचानिए। डोंगरी, हल्बी, छत्तीसगढ़ी, गोंडी। देखिए छत्तीसगढ़ी, हल्बी, गोंडी ये आपकी बोली है सब, नो डाउट छत्तीसगढ़ में सब स्थानीय भाषाएं हैं हम इन्हें कहते हैं, पर ये बोली है। और जो डोंगरी है वो एक संवैधानिक भाषा है, सब भारत की 22 संवैधानिक भाषाओं में से एक है, और ये सब संवैधानिक भाषा नहीं है बाकी ऑप्शन, इसीलिए ऑप्शन ए डोंगरी आपका सही आंसर होगा। जम्मू कश्मीर में बोली जाती है, याद रखिए, ठीक है, आपने पढ़ा भी होगा जीएस की तैयारी के दौरान।
अगले प्रश्न में आते हैं। अगला प्रश्न है सीरीज का प्रश्न। चलिए अब इस प्रश्न को हमें लिखना होगा। प्रश्न दिया है आपका छः छः तीस ब्लैंक एक सौ बत्तीस, ये हमारा प्रश्न है। ठीक है, इस ब्लैंक की जगह में क्या आएगा यह आपको पहचानना है। सीरीज़ के लिए पहले के भी वीडियोस में मैंने आपको सजेस्ट किया है, सीरीज़ हुआ या मिसिंग नंबर हुआ, मुश्किल से 20 सेकेंड आपको पैटर्न को सोचना है। पैटर्न को 20 सेकंड तक सोचिए, यदि आपको पैटर्न मिल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आगे बढ़िए, पूरा पेपर बनाइए फिर आके इसे सोचिए, नहीं तो आप सोचते रह जाएंगे, भटक जाएंगे, समय वेस्ट होगा। अब भाई हम तो बना चुके हैं, हमें पैटर्न पता है, हम सीधा आपको पैटर्न बताते हैं। देखिए सोचिए, यहाँ से यहाँ कुछ नहीं बढ़ रहा है, यहाँ से यहाँ बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, और यहाँ से यहाँ सोचोगे तो और ज़्यादा डिफरेंस है। तो ये डिफरेंस का पैटर्न नहीं है, ये डिफरेंस का पैटर्न बिल्कुल नहीं है ना। तो क्या पैटर्न है इसका? पैटर्न ये है कि अगर छः को मैं बोलूँ दो की घात दो धन दो, दो की घात दो यानी चार धन दो बराबर कितना, छः। तो फिर ये क्या है भैया, आ, ये है आपका तीन की घात दो माइनस तीन, तीन की घात दो मतलब नौ, नौ माइनस तीन मतलब कितना हो गया, छः। अच्छा, तो अब इसके बाद क्या होगा, पाँच की घात दो, अब यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, फिर प्लस पाँच, पाँच की घात दो पच्चीस प्लस पाँच यानी कितना हो गया, तीस। फिर ये आपका क्या होना चाहिए, सात की घात दो माइनस कितना, सात, सात की घात दो उनचास, उनचास माइनस सात यानी यहाँ पे क्या आना चाहिए, बयालीस। अगर ये सही है तो ये आपका ग्यारह की घात दो होना चाहिए, और ग्यारह की घात दो प्लस कितना होना चाहिए, ग्यारह। तो ग्यारह की घात दो एक सौ इक्कीस प्लस ग्यारह यानी कितना होता है, एक सौ बत्तीस ही होता है। और दिए गए प्रश्न में आपका ऑप्शन नंबर डी बयालीस दिया गया है, इसीलिए यही आपका आंसर है। तो सर इतना उटपटांग पैटर्न एग्जाम में कैसे समझ आएगा? ऐसे समझ में आएगा कि जब भी सीरीज़ के क्वेश्चन को बनाएं, reasoning की कोई भी बुक उठाएं और उसके सारे प्रश्नों को बनाएं। reasoning को बनाने का एक ही तरीका है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों की प्रैक्टिस करेंगे तभी आपको देख के पैटर्न समझ में आएगा। अरे दस सेकंड में आएगा, बीस में आएगा, तीस, चालीस, एक दो मिनट में आएगा, पर आएगा। यदि प्रैक्टिस नहीं करेंगे, ऐसा पैटर्न मान लो जीवन में देखे ही नहीं है कभी, वो बनेगा ही नहीं, वो पैटर्न तक आप पहुँचेंगे ही नहीं। इसीलिए प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो जैसा कि मैंने कहा था, मज़ेदार है संपरीक्षक में मैथ्स और reasoning, और उसकी शुरुआत होती है यहाँ से। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला भी आपका न्यूमेरिक सीरीज का प्रश्न है। अगला प्रश्न आपको दिया है zero one one two four सेवन, थर्टीन, फिर ब्लैंक और फोर्टी फोर। ठीक है, ये ब्लैंक में क्या आएगा आपको बताना है। ठीक, तो चलिए इसे हम देखते हैं। भाई ज़ीरो है, वन है, वन है, फिर इधर टू है। ठीक है, देखिए ज़ीरो और वन, वन, वन और one, two, one one one, एक और एक दो, दो और दो कितना चार। ठीक है, एक और दो तीन, तीन और चार कितना सात, चार और दो छः, छः और सात कितना तेरह, चार और सात कितना ग्यारह, ग्यारह और तेरह कितना चौबीस। अगर ये सही है तो तेरह और चौबीस, सॉरी सात और तेरह बीस, बीस और चौबीस कितना चवालीस। जी हाँ, हमारा पैटर्न सही है, इसीलिए चौबीस हमारा सही आंसर है। ठीक है, शुरू के उसके तीन को जोड़ना है, है ना। जैसे देखो यहाँ से देखो चार, इसके शुरू के तीन, इन तीन को जोड़े चार आया, फिर इन तीन को जोड़े एक और दो, तीन और चार कितना आ गया सात, फिर उसके बाद इन तीन को जोड़े दो चार छः, छः और सात कितना आ गया तेरह, फिर उसके बाद इन तीन को जोड़े चार सात ग्यारह, ग्यारह और तेरह कितना चौबीस, और फिर यहाँ से इन तीन को जोड़े तो कितना आ गया चवालीस। ये है आपकी सीरीज। बनेगा इस तरीके का पैटर्न? बनेगा जी, क्यों नहीं बनेगा? प्रैक्टिस करेंगे, मेहनत करेंगे तो सब बनेगा, नहीं तो कुछ भी नहीं बनेगा। आप रिवर्स फॉरवर्ड करके वीडियोस को देख सकते हैं फिर से। चलिए अगले प्रश्न में आते हैं। अगला सीरीज, अगला भी एक सीरीज का ही क्वेश्चन है, उसे देखते हैं। अगला प्रश्न आपके लिए दिया हुआ है, ये भी सीरीज है, दो तीन चार चार छः आठ छः नौ, फिर ब्लैंक, फिर आठ बारह और सोलह। ये सीरीज है। ब्लैंक में क्या आएगा आपको पहचानना है। देखिए आपको अगर लंबा सीरीज कभी भी एग्जाम में दे, कभी भी ऐसे बहुत सारे नंबर यदि दिख जाए, पहला दिमाग यही दौड़ाना है कि ये जो लंबा सीरीज़ है इसमें बहुत सारी सीरीज़ होंगी, ये केवल एक सीरीज़ नहीं होगा, इसमें दो सीरीज़ भी हो सकती, तीन सीरीज़ भी हो सकती है। तो पहले वाले से पकड़ना शुरू करो। देखो दो से एक ज़्यादा तीन, तीन से एक ज़्यादा चार, ठीक है, चलो फिर ये तो चार आ गया, चार से दो ज़्यादा छः, छः से दो ज़्यादा कितना आ गया आठ, लेकिन फिर यहाँ आठ नहीं आया। जैसे चार से यहाँ चार आया था, आठ से यहाँ आठ आना चाहिए था एक प्रकार से, नहीं आया, ये सीरीज नहीं, ठीक है। अब दो से दो ज़्यादा चार, ठीक है, चार से दो ज़्यादा छः, ये भी बढ़िया है, छः का छः जीरो, यहाँ तो नहीं बढ़ा, ये भी सीरीज नहीं है। अब एक स्टेप और बढ़ा दो, दो से दो ज़्यादा चार, चार से दो ज़्यादा छः, बीच के दो दो को छोड़ रहे हैं ना, छः से दो ज़्यादा ये और ये को छोड़े तो आठ। चल रहा है सीरीज, बिल्कुल चल रहा है, तो वैसे ये भी दो ज़्यादा होगा। तीन से तीन ज़्यादा छः, छः से तीन ज़्यादा नौ, नौ से तीन ज़्यादा बारह, बहुत बढ़िया, ये भी वैसे चलेगा। चार से कितना ज़्यादा चार, मतलब आठ, आठ से कितना ज़्यादा चार, मतलब बारह। अगर ये सही है तो बारह से कितना ज़्यादा चार, मतलब सोलह बनेगा। मेरे ख्याल से पैटर्न समझ में आ गया होगा। इस तरीके से पैटर्न पे आपको विचार अपने रखने हैं, ठीक है। और एक ऐसे समझ आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो। अगला पैटर्न देखते हैं। अगला पैटर्न आपको दिया है, अल्फाबेटिकल सीरीज है, बी डी जी के, अगला क्या आएगा, बी डी जी के अगला आने वाला अक्षर क्या है आपसे पूछ रहा है। देखिए बी डी जी के, अगर आप इनके कोड की बात करेंगे तो बी का कोड कितना होता है दो, A for one, B for two, C for three से लेके जेड फॉर ट्वेंटी सिक्स तक। उसी प्रकार से डी का क्या होता है चार, ठीक है। फिर डी के बाद चार ई एफ जी, जी का कितना होता है भैया सेवन होता है, ठीक है। और के का कितना होता है ग्यारह होता है। अब यदि आप यहाँ गौर करेंगे तो यहाँ से यहाँ कितने का डिफरेंस हो रहा है प्लस टू, यहाँ से यहाँ कितने का डिफरेंस हो रहा है प्लस थ्री, यहाँ से यहाँ कितने का डिफरेंस हो रहा है प्लस फोर। तो अगला डिफरेंस क्या होगा भैया प्लस फाइव, और प्लस फाइव यानी ग्यारह में पाँच जोड़ोगे तो कितना आएगा सोलह आएगा, और सोलह का मतलब होता है पी। तो आपका आंसर क्या है पी।
आसानी से मिल गया सीरीज, बनेगा। इसे नंबर के फॉर्म में भी बोल सकते हैं, या बी सी छोड़ के डी, बी के बाद सी छोड़ के डी, डी के बाद ई और एफ छोड़ के जी, जी के बाद एच आई और जे छोड़ के, एक छोड़े दो छोड़े तीन छोड़े के, फिर के के बाद अब चार छोड़ेंगे एल एम एन ओ, तो क्या आएगा पी। इस तरीके से भी पैटर्न को आप देख सकते हैं। क्लियर? जो समझने में आसान लगे आपको, बनेगा। चलिए आगे चलते हैं। इसी प्रकार अल्फ़ाबेटिकली एक और सीरीज है A Y D V F T M, अगला क्या आएगा? A Y D V F T M, अगला क्या आएगा? इसी एग्जाम का प्रश्न है, ठीक है। अब देखिए ये हमें पास पास का दिख रहा है, ए डी एफ एम कहीं ना कहीं लगभग पास है। अगर ऐसा है तो चलो एक बार हम कोशिश करते हैं। ए से जो डी की अगर हम बात करें तो यहाँ से देखो बी और सी छोड़े तो डी, फिर डी के बाद ई छोड़े तो कितना आ गया एफ, फिर एफ के बाद जे के एल छोड़े तो कितना आ गया एम, ठीक है। दो छोड़े, एक छोड़े, तीन छोड़े, इस तरीके का कुछ पैटर्न है, है ना। अब यहाँ से उल्टा चल रहा है, वाई, वाई में आपका होता है डब्लू और X, V W X Y, ठीक है। अल्फाबेटिकली सोचेंगे तो U V W X Y, ऐसा U V W X Y, दो छूटा हुआ है, ठीक। उसके बाद यहाँ से कितना छूटा हुआ है यू टी यू वी. अब अगला कितना छूटा रहेगा तीन, यहाँ भी दो, यहाँ भी दो, यहाँ भी एक, यहाँ भी एक, और यहाँ उल्टा कितना जाना है तीन। तो टी में क्या आ जाएगा S T R S T Q S T, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका P, P Q R S T U V W X Y A B C D E F, उसके बाद sorry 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 ई एफ, एफ के बाद जे के एल नहीं है, एफ के बाद है आपका ई एफ के बाद जी एच आई जे के एल, एक दो तीन चार पाँच छः, तो वैसे यहाँ भी छः होगा, क्यू और उसके बाद पी, उसके बाद ओ, फिर इधर आएगा आपका N, N O P Q R S, यानी यहाँ पे आपका क्या आएगा, एम आएगा। तो आपका आंसर क्या होगा, एम। ठीक है, इसीलिए ध्यान से बनाएंगे, गलती हो सकती है। बनेगा इस प्रकार का सीरीज। आप देख रहे हैं क्वेश्चन का लेवल है, ठीक है, संपरीक्षक है, सौ हिंदी है, मतलब बाकी लप्पा होगा ऐसा नहीं है। संपरीक्षक के पेपर में कुछ भी लप्पा नहीं है, क्वेश्चन का अच्छा खासा लेवल है। चलिए आगे चलते हैं और सीरीज देखते हैं। चलिए आगे चलते हैं, एक और अल्फ़ाबेटिकली सीरीज है और बहुत मज़ेदार है। अभी तक जो दो देखे उससे भी ज़्यादा मज़ेदार है। क्या है, A B D H P F, A B D H P F और अगला अक्षर क्या होगा आपसे पूछ रहा है। ठीक है, इसे आपको कोड के थ्रू ही बनाना पड़ेगा। कैसे, देखो ए का होता है वन, बी का होता है टू, डी का होता है चार, एच का होता है एट, पी का होता है सोलह। आपको दिख रहा है डबल हो रहा है, कोड जो है डबल हो रहा है। अब देखिए एक से दुगना दो, तो दो का बी हो गया, दो का दुगना चार, चार का डी हो गया, चार का दुगना आठ, आठ का एच हो गया, आठ का दुगना सोलह, सोलह का पी हो गया, और सोलह का दुगना तो बत्तीस होता है। सोलह का दुगना कितना होता है भैया, बत्तीस। लेकिन अल्फ़ाबेट हमारे कितने होते हैं, छब्बीस ही होते हैं। तो बत्तीस में छब्बीस गया मतलब कितना आ गया, छः। बत्तीस में छब्बीस गया मतलब कितना आ गया, छः। और छः किसका होता है, एफ का। ठीक है, तो यहाँ पे सोलह दूनी आ जाएगा बत्तीस माइनस छब्बीस मतलब कितना, छः, और छः मतलब कितना हो गया, एफ। क्योंकि छब्बीस ही लेटर तक तो आएगा ना, उसके बाद फिर से शुरू हो जाएगा। ठीक, अब बत्तीस हो गया है तो अगला कौन सा रहेगा आपका, चौंसठ रहेगा। यानी एफ के ऊपर आपको कहाँ जाना है, चौंसठ तक जाना है, बत्तीस के ऊपर। अब चौंसठ की यदि हम बात करेंगे तो एफ के ऊपर छब्बीस दूनी बावन, एफ के ऊपर यदि हम जाएं तो छब्बीस लेटर ही होते हैं, छब्बीस दूनी बावन तक तो जाएगा ही। ठीक है, तो बावन तक तो एफ ही रहेगा वो। भाई एफ में यदि छब्बीस जोड़ोगे तो एफ ही तो आएगा।
बात समझ आ रही है? 26 लेटर फिर से जोड़ दिए, टोटल एफ तक वो घूम के फिर से आ जाएगा, और फिर से 26 जोड़ दिए फिर से एफ आ जाएगा, यानी 26 दूनी बावन, घटा दो कितना बचा आपका, चार में से दो गया दो और पाँच में से एक गया छः, बचा कितना बारह। अब एफ में आपको बारह जोड़ना है। एफ का कोड कितना होता है, छः होता है। एफ का कोड कितना होता है भैया, छः। छः में बारह जोड़ोगे तो कितना आएगा, अट्ठारह। ठीक है, ए, सॉरी, हम्म, यहाँ कितना बचा, बारह, और बारह का कोड होता है आपका कितना, एल। आपका फाइनल आंसर कितना होगा, एल। जैसे यहाँ पे छः बचा रिमाइंडर, तो छः मतलब क्या होता है, एफ। वैसे यहाँ पे रिमाइंडर क्या बचा, बारह, बारह मतलब क्या होता है, एल। तो आपका आंसर कितना होगा जी, एल। समझ आया पैटर्न? एक बार मैं फिर से पैटर्न को आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए हमको जो समझ आ रहा था वो हमने लिख दिया। ए का वन होता है, बी का टू, डी का फोर, एच का एट और पी का सोलह, एक कोड होता है, लिख दिए। वहाँ से हमको सीरीज दिख गया, दुगना हुए जा रहा है। अब सोलह का दुगना बत्तीस होता है, बत्तीस तो किसी का नहीं होता, छब्बीस ही अल्फ़ाबेट होते हैं। तो बत्तीस में छब्बीस घटा दिए तो आ गया क्या भैया, छः, और छः किसका होता है, एफ का, ऐसा लिखना है। वैसे ही जब बत्तीस से अगला दुगना होगा तो चौंसठ, चौंसठ तो किसी का नहीं होता, तो उसमें से दो अल्फ़ाबेट घटेगा, यानी छब्बीस दूनी बावन घट जाएगा, बचेगा कितना, बारह, और बारह किसका होता है आपका, एल का। तो आपका आंसर है एल। बनेगा इस प्रकार का, बनेगा जी।